ओवरनाइट ओट्स तो हम सबने खाए हैं, लेकिन हमें मीठा उतना पसंद नहीं है, हम तो नमकीन के शौकीन हैं। Welcome back to my channel guys, मैं हूं डॉक्टर शिखा और आज आपके लिए लेकर आई हूं तड़का ओट्स की रेसिपी। तो हम मीठे के उतने शौकीन नहीं हैं, हमें मीठा पसंद नहीं है, ओट्स हमें पसंद है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि ओट्स की रेसिपीज कैसे बनानी है। हमें पता है कि ओट्स बहुत हेल्दी होते हैं, प्रोटीन रिच होते हैं, फाइबर रिच होते हैं, weight loss के लिए बहुत अमेजिंग होते हैं, लेकिन बहुत सारी रेसिपीज हमें नहीं मालूम ओट्स की, या मालूम भी हैं तो हमें लगता है कि ओट्स को हम मीठा ही बना सकते हैं, पर हमें मीठा बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। तो आज की वीडियो आपके लिए है। आज आपके लिए लेके आई हूँ तड़का ओट्स की रेसिपी, जो नमकीन ओट्स बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा क्विकली बन के रेडी हो जाते हैं। रात को ही बनाकर इसको फ्रिज में रखना है और मॉर्निंग में आप इसको अपने ब्रेकफास्ट में एंजॉय कर सकते हो या कैरी करके अपने साथ ले जा सकते हो। और गारंटी देके बोलती हूँ कि आपको बहुत पसंद आएंगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, बहुत हेल्दी हैं, न्यूट्रिशियस हैं और weight loss तो ये बहुत ही ज़्यादा फैबुलस देंगे आपको। तो ओट्स की अगर बात करें तो अराउंड 100 ग्राम ओट्स में होता है 17 ग्राम प्रोटीन और अराउंड 10 ग्राम फाइबर और इसके अंदर अराउंड 60 ग्राम्स के आसपास कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। तो काफ़ी अच्छा होता है ये प्रोटीन के अंदर। और अगर आपको आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया है तो आपके लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि ये आयरन रिच होता है। अगर आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम है तो आपके लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि ये सेलेनियम रिच होता है, हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करता है क्योंकि ये फॉस्फोरस रिच होता है। और इसके अंदर बहुत अमेजिंग फाइबर होता है जिसको हम बोलते हैं बीटा ग्लूकन। तो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है तो आपके लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आपको हाई कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम रहती है तो आपके लिए तो बहुत ही अच्छा है। अगर आपको हाई ब्लड शुगर की प्रॉब्लम रहती है, डायबिटिक पेशेंट हैं आप, तो आपको भी अपने diet में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए क्योंकि जो इसका बीटा ग्लूकन फाइबर है उसकी वजह से ये हमारी बॉडी में जाके बहुत धीरे धीरे डाइजेस्ट होता है, ग्रेजुअली शुगर का स्पाइक नहीं आने देता। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम होता है और क्योंकि ये फाइबर रिच होता है इसलिए हाई कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं एवेंथ्रामाइड्स जो हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं, और इसके अंदर होते हैं सैपोनिन्स जो नेचुरल क्लेंजर की तरह काम करते हैं, हमारी स्किन को क्लियर रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। लो इन कैलोरीज होता है, बहुत देर तक हमें फुल करके रखता है, सेशिएटेड रखता है, बहुत जल्दी इसको खाने के बाद भूख नहीं लगती। तो इसको आप ज़रूर अपने diet में इंक्लूड करिए क्योंकि बहुत ज़्यादा हेल्दी है और ये जो रेसिपी है ना ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है आपको, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। तो सबसे पहले चलते हैं मेरे किचन में और देख लेते हैं कि हम अपने तड़का ओट्स किस तरीके से बना सकते हैं।
सबसे पहले मैंने यहाँ पे हाफ कप इंस्टेंट ओट्स ले लिए हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ half cup low fat curd या घर की जमी हुई दही। अब इन दोनों चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। अब फिर से हम बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे ताकि सारे ओट्स हमारे बहुत अच्छे से सोक हो जाएं। ओट्स और कर्ड हमारे बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं, ओट्स पूरी तरीके से सोक हो गए हैं। इसको हम फ्रिज में रख देंगे ओवरनाइट के लिए। नेक्स्ट मॉर्निंग अपने कर्ड ओट्स के लिए हम तड़का बना लेते हैं, उसकी टेम्परिंग। मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है छोटा, उसमें मैंने वन स्पून ऑयल डाल दिया है। पैन को हम हीट कर लेंगे और ऑयल जब हमारा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल रहे हैं जीरा या क्यूमिन सीड्स। जीरा जब हमारा लाइट ब्राउन हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे राई यानी कि मस्टर्ड सीड्स। इसमें हम डाल देंगे कड़ी पत्ता या करी लीव्स। अब इसमें हम डाल देंगे ग्रीन चिली चॉप्ड, सूखी हुई लाल मिर्च यानी ड्राइड रेड चिली। तड़का हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। देख लेते हैं जो ओट्स हमने सोक करके फ्रिज में रखे थे उनका क्या हाल है। ये है हमारे ओट्स जिसको हमने दही में सोक करके पूरी रात फ्रिज में रख दिया था। अब इसमें थोड़ी ग्रेटेड कैरेट यानी कि गाजर डाल रही हूँ मैं, थोड़ी सी चॉप्ड ग्रीन चिलीज डाल रही हूँ। आप ग्रीन चिली को यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल रही हूँ यहाँ पे, थोड़ा सा सॉल्ट यानी कि नमक ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया यानी कि कोरिएंडर लीव्स डाल दिए। और अब ये जाएगा हमारा तड़का इसके अंदर। अब इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने यहाँ पर कैरेट यानी कि गाजर यूज़ करी है, आप यहाँ पे क्यूकम्बर यानी कि खीरा या फिर लौकी, बॉटल गार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और ये खाने के लिए, सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है अब।
तो ये है हमारे क्विक से, सिंपल से, इजी से तड़का ओट्स, जिसको रात को ही बना के आपको फ्रिज में रखना है और सुबह आप इसको एंजॉय कर सकते हो या अपने साथ भी कैरी करके ले जा सकते हो। आप इसको ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, लंच में खा सकते हैं अगर आप अपना weight loss कर रहे हैं, और अगर आप अपना वेट मेंटेन कर रहे हो तो आप इसको अपने डिनर में भी खा सकते हैं। इसके अंदर हमने दही भी ऐड करी है जो एक नेचुरल फैट बर्नर है। इसको भी ज़रूर अपने diet में इंक्लूड करिए, फैट बर्न करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। कैल्शियम रिच होती है, आ, हमारे बोन्स को, टीथ को स्ट्रॉन्ग बनाती है, प्रोटीन रिच होती है। तो ये इन टोटल जो रेसिपी है ना, ये प्रोटीन रिच है, ये हमें मसल गेन करने में हेल्प करेगी और फैट लॉस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। दही जो होती है एक प्रोबायोटिक होती है जो हमारी गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करती है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं आने देती। तो ये जो रेसिपी है हेल्दी भी है,
टेस्टी भी है, weight loss और फैट लॉस करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। इसको आप ज़रूर अपने diet में इंक्लूड करिए। अगर आज की मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, यूजफुल लगी हो तो इसको थम्स अप ज़रूर देना, इसको ज़रूर लाइक करना, बहुत सारे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको शेयर करना, उनके बहुत काम आएगी, क्योंकि बहुत ही इजी सिंपल रेसिपी, अगर आपको बहुत ज़्यादा कुकिंग नहीं आती ना तो आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो क्यों नहीं करा भाई, जल्दी जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि ऐसी टेस्टी रेसिपीज आपको सिर्फ मेरे चैनल पे मिलेंगी जो टेस्टी भी हैं, हेल्दी भी हैं और weight loss करने में भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। और मैं आपके लिए बहुत सारे diet प्लान्स भी लेकर आती रहती हूँ जो आपको weight loss करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं, ट्विटर पर हैं तो वहाँ पर भी ज़रूर मुझे फॉलो करिएगा, क्योंकि मैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ वहाँ पर भी शेयर करती हूँ। मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक stay tuned to my channel guys, bye for now.